कि नमस्कार दोस्तों मैं हो शुबुदीप और आज मैं बताने वाला हो के एसूस H110MD का फ्रॉंट पैनल कनेक्शन कैसे किया जा सकता है और यह बहुत ही आसान है वीडियो को इंड तक देखते रही है और दोस्तों मैं इस वीडियो के बना रहा हूँ नीतेश कुमार नाम का एक दोस्त है मेरा यूट्यूब में तो उसके रिक्वेस्ट पर बना रहा हूँ और स्टेप बाई स्टेप आप देखते रही है इसका जो फ्रॉंट पैनल कनेक्शन होता है मैं आपको दिखाता हूँ मेरे पास बहुत अच्छे कैमरा है नहीं कि हर चीज फोकस में हो तो मैं जितना भी दिखा दूँगा आपके काम आ जाएगा पस मेरे बातों पा ध्यान दीजी और एक बार ध्यान से देखिए मैं क्या कर रहा हूँ तो सबसे पहले जो है मैं इस पिन को खोल रहा हूँ सबसे उपर का जो होता है तो इसमें लिखा है पावर स्टेब्ल्यू सी एच ठीग है तो पहले जितने भी उपर पिन है अब देख सकते हैं कि आठ पिन होगा यहां पर एक दो तीन चार और इस तरब चार तो इस पहला जो दो पिन होता है उस दो पिन को छोड़ दीजिए आपको इंसेट करना है सेकंड दो पिन में मतलब देखीजिए यहां पर आपको पावर केबल देना है तब यहां से उट कर दीजिए तोड़ा जेंटली कीजिएगा और ध्यान में रखिए कि यह अच्छी तरह से connect हो जाए क्योंकि अगर lose connection होता है तो बहुत problem होता है तो आप नीचे दिखा देता हूँ नीचे भी बहुत सारे pin है तो सबसे पहला जो दो pin होता है मतलब यह जो दो pin होता है यहाँ पर आपको connect करना है HDD LED ठीक है HDD LED अबको यह connect करना है और जो HDD लिखा होगा और नीचे के तरफ होगा तो यहाँ पर मैं connect कर देता हो ठीक है अब दूसरा वाला जो pin होगा मतलब मैं खोल लेता हूँ एक फ़र यह है reset ठीक है reset की तो यह पावर LED के नीचे portion में लग जाएगा जो की दो number में होगा ठीक है मैं इसे लगा देता हूँ अब जो है इसे अब धान में देखिए उसके बाद मतलब नीचे के पाच नंबर में जो pin लगदा है नीचे के पाच नंबर में वह है power LED प्लस ठीक है पाच नंबर में यह लग ज पाच नंबर पर नीचे के पाच नंबर पर तो इससे मैं connect कर दिया ठीक है यह connect हो गया अब जो है last वाला जो पीन होगा ओ छे नंबर पर लगएगा लेकिन थोड़ा gap आएगा इसमें ठीक है थोड़ा से gap अफ्फिल करेंगे कि थोड़ा gap यहां पर रहता है तो यहां पर आ यहां बगाना है आपको पावार led-minus तो led-plus होगा पांच पर इंकी इसमें इसमें एक्षिए नंबर पर बस आपका काम बन चुका है अगर वीडियो आपका काम आए तो प्लीज प्लीज सब्सक्राइब कीजिए लाइक कीजिए किया मेंट कीजिए और हाँ नोटिफिकेश आइकन को दवाना मत भूले।